आज मैं आप सब के लिए लेके आई हूँ एक तम इंस्टेंट लड़ू की रेसिपी जिसे आप मात्र दस से पंदरा मिनिट में बना के तयार कर सकते हैं और इसका टेस्ट जो है वो काफी कुछ बेसन के लड़ू जैसा है और इसको बनाने के लिए हमें कुछ भी भूना या गैस पे पकाना नहीं पड़ेगा तो चलिए बनाना शिरू करते हैं तो सबसे पहले हमने यहां लिए है भूनी हुई चने की दाल इसको कई जगे पे दालिया भी बोला जाता है और यह रेडी मेड मिलती है मार्केट में आप घर पे नहीं भूनीएगा चने की दाल इस तरह नहीं भूनेगी और यह हमने लिए है 200 ग्राम तो सबसे पहले हमने लिया है एक मिक्सर जार इसके अंदर हम आधी दाल डालेंगे पूरी दाल एक साथ मत पीसेगा वरना क्या होगा बड़े टुकडे रहने की चांसे जादा होते है तो आधी आधी करके इसको दो बार में आ अच्छे से चान लेंगे आप चाहें तो जो थोड़ी मोटी वाली चन्नी आती है आप उसे यूज़ कर सकते हैं उससे क्या होगा यह जो लड़ू है वो थोड़े से दरदरे बनेंगे तो यहां मैं इसको अच्छे से चान ले रही हूँ और यह देखिए उपर जो है चन्न की तरह और यह काफी दरदरा हमने बना के तयार किया है आप चाहें तो बिल्कुल फाइन भी इसको पीस सकते हैं और इसी तरह से हम जो दूसरा बैच है बुने हुए चनी की दाल का उसे भी पीस के पाउडर कर लेंगे और चान लेंगे और अब हमने ले ली है 200 ग्राम चीन लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चोथाई छोटा चमच इलाइची के दाने इलाइची के दाने चीनी के साथ पीसने से क्या होता ही अच्छी तरह ऐसे पिस जाते हैं और अब हम इसका फाइन पाउडर बना लेंगे और हाँ इलाइची डालना ओप्शनल है आप चाहें तो इसे skip कर सकते हैं, तो चीनी हमने अच्छे से पीस ली है, आप चाहें तो जो पहले से पीसी हुई चीनी अबूरा आता है, वो ले सकते हैं, तो ये चीनी और एलाईजी का पाउडर बनके तयार है, अब हम इसको जो हमने भुनी हुई दाल का पाउडर बना के रखा था, उ यूज नहीं करना है अगर आपके पास melt घी नहीं है तो आप उसको थोड़ा सा गैस पे पेगला लें और उसके बाद ही इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा करके add करें starting में मैंने 4-5 चमज घी डाला था और अब मैं इसके अंदर 1-2 चमज करके ही घी डालूँगी इससे क्या होगा घी जो है वो बहुत जादा नहीं होगा हमें घी इसके अंदर तब तक आड़ करना है जब तक यह binding consistency में नहीं आ जाता अगर आप इतना घी नहीं डालना चाहते हैं तो स्टार्टिंग में 2-3 चमज घी डालिए और उसके बाद आधा आधा चमज करके बॉल करके ठंडा किया हुआ इसके अंदर गरम मिल्क नहीं आड़ कीजेगा आप और इसी तरह से हमें थोड़ा थोड़ा करके ही इसके अंदर घी या मिल्क आप जो भी यूज कर रहे हैं वो आड़ करना है और इसको अच्छे से mix करते जाना है इससे क्या होगा इसमें binding अच्छी आएगी और इसकी जो consistency है वो perfect रहेगी अगर आप एक साथ जादा घी या मिल्क आड़ कर देंगे तो हो सकता है यह जो mixture है यह काफी lose हो जाए और इसके लड़ू सही से नहीं बन पाएं तो यह हमने अच्छे से mix कर लिया है अब यह जो mixture है यह binding consistency में आ गया है यानि कि यह लड़ू बनाने के लि और इस तरह से इसको bind करना शुरू कर दिया है basically हम इसे लड़ू का shape दे रहे है गोल और इसी तरह से अच्छे से press करते हुए क्योंकि हमने इसके अंदर कुछ चाशनी वगएरा नहीं use की है तो इसी वज़े से इसको थोड़ा सा pressure से इसी तरह से press करते रहे जब तक कि यह ल उपर से बिल्कुल smooth हो जाएगा अगर इस stage पे आपको लग रहा है कि घी जादा हो गया है या milk जादा हो गया है तो आप equal quantity में चीनी और जो भुनी हुई दाल है जो हम लोगों ने स्टार्टिंग में use की थी वो equal quantity में 30 के अच्छे से और इसके अंदर add कर सकते हैं जिससे क क्या होगा यह mixture थोड़ा सा बंधना शिरू हो जाएगा और हाँ अगर आप उस तरह से इसकी consistency adjust कर रहे हो तो इस चीज का ध्यान रखिएगा कि एक साथ बहुत जादा powder नहीं add कर दीजेगा थोड़ा थोड़ा करके ही बस equal potions में add करना है इस चीज का ध्यान रखिएगा तो हथेलियों के बीच में जिससे की यह बहुत ही बढ़िया तरह से स्मूध हो जाएगा उपर से तो यह देखिए दूसरा लड़ू भी हमारा बनके ready है I mean तीसरा लड़ू एक मैं पहले ही बना चुकी हूँ तो इसी तरह से हम बाकी के लड़ू भी बनाके तयार कर लेंगे त और यह देखिए कितने बढ़िया लड़ू बने हैं यह खाने में बहुत जादा बेसन के लड़ू जैसे हैं और आप इनको बनाके जरूर ट्राइ कीजिए आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी हमें कॉमें सेक्शन में जरूर बताएं और अगर रेसिपी अच्छी झालो एकिंग